मेरे पिता ने भी एक मिनट नहीं सोचा था मंत्री पद को लात मारने से पहले, अगर रुपए भी लगेगा तो किसी लालच में नहीं बैठा।
चिराग पासवान के बोल ने भाजपा को और उसके साथ साथ हमें भी भाई कंफ्यूज कर दिया है। समझ नहीं आ रहा है कि चिराग पासवान की ये नरेंद्र मोदी सरकार से अदावत है या फिर बगावत, उल्फत है या नफरत। लेकिन जो भी है, एनडीए के लिए अच्छे संकेत तो कतई नहीं है। दोस्तों, जो चिराग पासवान अपने बुरे से बुरे दिनों में भी अपने आप को मोदी का हनुमान बताते नहीं थकते थे, वही चिराग आज भाजपा से मुंह मोड़ने की बात कर रहे हैं। तो चिराग को क्यों ऐसा लग रहा है कि मोदी सरकार में उनकी बातों को सुना नहीं जा रहा और उनकी तौहीन हो रही है? और अब इसी के चलते उन्होंने एक बड़ी बात कह दी है। बताएंगे आपको आगे इस वीडियो में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं khabar adda और मैं हूं आपके साथ सुंबुल ईरम। पीएम मोदी के हनुमान आजकल एंग्री यंग मैन बने घूम रहे हैं। एलजेपी रामविलास के सुप्रीम और केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने एक बार फिर BJP को अपने तेवर दिखाए हैं। पटना में एक कार्यक्रम में पूरे जोश के साथ उन्होंने कहा कि अगर उनकी बात नहीं सुनी गई तो वो मंत्री पद छोड़ देंगे। अगर उन्हें लगा कि उनके लोगों के साथ अन्याय हो रहा है तो वो एक मिनट भी पद पर नहीं रुकेंगे, मंत्री की कुर्सी को तुरंत लात मारेंगे। दरअसल चिराग पासवान पटना के श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में अपनी पार्टी के कार्यक्रम में शामिल हुए थे। यहां एलजेपी रामविलास के एससी एसटी प्रकोप ने चिराग पासवान के लिए अभिनंदन समारोह का आयोजन किया था। इसी मंच से उन्होंने BJP को इशारे में अब चुनौती दे दी है। चिराग पासवान ने अपने पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान का उदाहरण देते हुए कहा कि वो किसी भी गठबंधन में रहे अपनी बात हमेशा रखते थे और उन्होंने मंत्री पद से लात मारने से पहले एक मिनट भी नहीं सोचा। चिराग ने कहा कि वो भी अपने लोगों के हक के लिए हमेशा लड़ेंगे और जिस दिन उन्हें ऐसा लगेगा कि इस गठबंधन में मेरे लोगों के साथ अन्याय हो रहा है या फिर गठबंधन में हम लोगों की बात नहीं सुनी जा रही है, उस दिन मैं फैसला लेने में एक मिनट भी देर नहीं करूंगा। अब चिराग की इस बात से सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। हर तरफ यही सवाल उठ रहे हैं कि क्या चिराग पासवान एनडीए छोड़ रहे हैं, क्या वो वाकई इस्तीफा देने वाले हैं? क्योंकि आपको बता दूं कि चिराग पासवान की पार्टी पर भाजपा की पहले से ही नजर है और खबरें तो यहां तक आई हैं कि पासवान के तीन विधायकों ने BJP के चाणक्य के साथ बैठकर चाय भी पी है। चिराग पासवान की पार्टी बचेगी कि नहीं बचेगी, इस मुद्दे पर कुछ दिन पहले ही पासवान सफाई दे रहे थे और आज उन्होंने पार्टी छोड़ने की बात कर दी है। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। मोदी सरकार में मंत्री बनने के बाद से ही चिराग पासवान ऐसे कई मौकों पर BJP को अपने तेवर दिखा चुके हैं। एससी एसटी आरक्षण में सब कैटेगरी और क्रीमी लेयर के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर उनके बयान से BJP में बेचैनी फैल गई थी। यूपीएससी लेटरल एंट्री के मुद्दे पर भी अपनी ही सरकार को चिराग घेर चुके हैं। यहां तक कि वो कांग्रेस के सुर में सुर मिलाते हुए जाति जनगणना का भी समर्थन कर चुके हैं।
तो भाई भाजपा को लेकर कुछ ना कुछ दिन प्रतिदिन अंदरूनी कलह की खबरें लगातार सामने आ रही हैं और इन सभी बातों से अब एक बात तो साफ है कि जितनी मजबूत पार्टी होने का दावा भाजपा करती है, जितनी कस्में खाती है, उसमें जरूर खोट है और भाजपा में अंदर ही अंदर पूरी खटपट चालू है। एनडीए बिखरने के कगार पर खड़ी है। जैसे ही हरियाणा और महाराष्ट्र में BJP हारती है, वैसे ही केंद्र की सत्ता से एनडीए के लोग अपना हाथ खींच लेंगे। उसके साथ ही खुद BJP में ही बगावत हो जाएगी, क्योंकि जिस तरह से मोदी के मंत्री नितिन गडकरी बयान पर बयान दे रहे हैं, वो साफ दिखा रहा है कि अब मोदी और शाह की जोड़ी को कभी भी सत्ता की कुर्सी से बेदखल किया जा सकता है। अब चिराग ने भी पीएम मोदी को आईना दिखा दिया है। अब इस मामले में आगे क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा। तब तक आपका इस पूरे मामले पर क्या कहना है, हमसे कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कर लें और khabar adda को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें।